अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे नारियल की बर्फ़ी। और नारियल की बर्फ़ी बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है दो कप desiccated नारियल। इसके अंदर डाल देंगे एक कप शुगर। जितना मैंने नारियल लिया है, उसका आधा मैंने शुगर लिया है। शुगर आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। हाफ़ कप दूध डालेंगे। हाफ़ कप डालेंगे अमूल फ्रेश cream. अगर आपके पास cream नहीं है तो आप दूध की मलाई भी ले सकते हैं। चार टेबल स्पून डालेंगे milk powder. इसे मिक्स करेंगे। अब इसे हम रखेंगे गैस पर और इसे हम चलाते हुए पका लेंगे। तो मैंने इसे गैस चूल्हे पे रख दिया है। अब इसे हम पकाएँगे। गैस के फ्लेम को मैंने लो टू मीडियम पे रखा है। इसे हम चलाते हुए पकाएँगे। तो यहाँ पे पकते हुए दो मिनट हो गए हैं तकरीबन। शुगर अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। थोड़ा हमें इसे और पकाना है। इतना पकाना है कि इसकी बाइंडिंग होने लगे अच्छे से। अभी थोड़ा लूज़ है। तो यहाँ पे पकते हुए तकरीबन तीन से चार मिनट हुए हैं। अभी इसकी बाइंडिंग होने लगी है इस तरह से। अब इस स्टेज पे हम इसके अंदर डाल देंगे खुशबू के लिए rose water. तीन से चार ड्रॉप डाल देंगे। आप चाहें तो इलायची पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर थर्टी सेकेंड के बाद इसे उतार लेंगे। तो ये अभी रेडी हो चुका है, इसकी बाइंडिंग अच्छे से होने लगी है, आप देख सकते हैं। पूरा इकट्ठा हो गया है। अब इसे हम गैस से नीचे उतार लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे ट्रे में निकाल लिया है। ट्रे को मैंने पहले घी से ग्रीस कर दिया था। अब इसे हम अच्छे से फैला देंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे एकदम से बराबर फैला दिया है अच्छे से। अब इसे हम इसी तरह रख देते हैं। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा, सेट हो जाएगा, फिर उसके बाद हम इसके पीस काटेंगे। आप चाहें तो इसके ऊपर चांदी के वर्क भी लगा सकते हैं, या तो आप चाहें तो इसके ऊपर ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी बर्फ़ी अच्छे से सेट हो चुकी है। अब इसके पीस काट लेंगे।
तो यहाँ पे हमारी ज़बरदस्त मिठाई बनके तैयार हो गई है और ये बनाना बहुत ही आसान है और खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप भी एक बार इसे ट्राई करें, दुआओं में याद रखें। इंशाअल्लाह फिर मिलूँगी एक और रेसिपी के साथ।